ये है stock versus nifty का chart जानुरी 2020 से current date तक देखते हैं गिरावट और recovery कैसी रही correction के समय में stock अगर इंडेक्स से थोड़ा ज़्यादा गिरे ऐसा तो हो सकता है जानुरी 2020 से current date तक 39% का appreciation हुआ है owners की wealth में stock और nifty 50 index दोनों में stock का production ज़्यादा अच्छा हुआ stock का long term performance कैसा था आईए देखते हैं 1-1 2014 को share price थी और index था 6 साल बाद share price थी और index था lockdown में जब lowest point पर market थी तब 23 मार्च 2020 को share price थी और index था और current price है और index है अगर हमें nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में 4 बाते होनी चाहिए 1-1 लंबी अउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए 2-2 जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए nifty के मुकाबले 3- जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए nifty के मुकाबले 4- हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा share nifty से better है या नहीं यानि कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-01-2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस investment की value हो गई और करण शेर इन्वेस्टमेंट की value है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च 2020 में इस investment की value हो गई और करण इन्वेस्टमेंट की value है शेर में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point शेर ने जीत लिया है second point निफ्टी ने जीता third point शेर ने जीता overall शेर जीता यही figure चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें यह भी सोचना चाहिए कि यह शेर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसा ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले निफ्टी ने कितने percentage का return दिया यह share ने कितने percentage का return दिया stock market में अगर return ज्यादा है तो risk भी ज्यादा है यह आकड़े देखकर अगर किसी को विचार आए कि मैं bank FD तोड़कर share खरीद लूँ तो उसके लिए यह है अगला chart जो 1-1 2020 से 31st March 2020 का है यह comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर निफ्टी मजबूत रहा यह comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर निफ्टी मजबूत रहा थैंक यू